प्रिता बले ही अपने करन के बिना अपने बेटी काविया के साथ जिन्दगी जी रही है जहाँ पर उसे पलपल अपने करन की याद बहुत जादर सताती है क्योंकि करन से वो कितना प्यार करती थी ये सब को पता है लेकिन अब डिशा भी उसकी मांग का सिंदूर बनकर रह ग करन के खयालों में और यादों में खो जाती है लेकिन उस वक्त भी प्रिता को लिए कि एक के बात बलकि करन अपनी बेटी से बात कर रहा है और यह देख कर प्रीता की आँखों से आशू निकलाएंगे प्रीता को दोनों पराएं नहीं बलकि एक बाप बेटी की तरह है बात करते हुए 여पस में खेलते हुए नज़राएंगे जिसके बाद प्रीता अपना आपप को अपने आ आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले